ये क्वेश्चन है परिमाप विचलन की गणना। परिमाप विचलन कैसे निकालते हैं, उसकी गणना करनी है। ये क्लास दिया है, वर्गा, वर्गांतर दिया है, जैसे 25 से 30, 30 से 35, 35 से 40, 40 से 45, 45 से 50, 50 से 55। ये है वर्गांतर। ये आपको फ्रीक्वेंसी पहले से दी होगी बुक्स में या कहीं भी आपको क्वेश्चन में दिया होगा। जैसे फ्रीक्वेंसी यहाँ 70 दिया है, 51, 47, 31, 29, 22। ये फ्रीक्वेंसी है, इसको जोड़ करके एन निकलेगा। एन इनको जोड़ दिया तो जोड़ के 250 आया है, 250, ये एन है। अब हमने मिड वैल्यू निकालनी है, मिड वैल्यू मध्यमान। किसका मध्यमान है ये? वर्गांतर का, क्लास का। 25 से 30 के बीच क्या संख्या आएगी, वर्गांतर के बीच की संख्या होगी सत्ताईस दशमलव पाँच, सत्ताईस दशमलव पाँच, पैंतीस और पैंतीस के बीच बत्तीस दशमलव पाँच, पैंतीस और चालीस के बीच सैंतीस दशमलव पाँच, चालीस से पैंतालीस के बीच बयालीस दशमलव पाँच, पैंतालीस से पचास के बीच सैंतालीस दशमलव पाँच और पचास से पचपन के बीच बावन दशमलव पाँच। ये हमारा मध्य मूल्य है, मिड वैल्यू है। मिड वैल्यू हमने निकाल दिया। मिड वैल्यू के बाद अब निकालना है हमने इसका डी एक्स। इसमें से एक को हम डी एक्स मान के चलते हैं, जैसे हमने डी एक्स ये है, डी एक्स हमने सैंतीस दशमलव पाँच को माना है, ये सैंतीस दशमलव पाँच एज्यूम्ड मीन सैंतीस दशमलव पाँच ये आया। अब इस सैंतीस दशमलव पाँच को हम इनमें से घटाएंगे, जो मिड वैल्यू है इसमें से घटाएंगे सैंतीस दशमलव पाँच को, तो ये सत्ताईस दशमलव पाँच यानी ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव में से थर्टी सेवन पॉइंट फाइव को घटाएंगे तो माइनस टेन आएगा। थर्टी टू पॉइंट फाइव में से थर्टी सेवन पॉइंट फाइव को घटाएंगे तो माइनस फाइव आएगा। थर्टी सेवन पॉइंट फाइव में से थर्टी सेवन पॉइंट फाइव को घटाएंगे तो जीरो आएगा। फोर्टी टू पॉइंट फाइव में से थर्टी सेवन पॉइंट फाइव को घटाएंगे तो plus five. Forty seven point five में से थर्टी सेवन को थर्टी सेवन पॉइंट फाइव को घटाएंगे तो प्लस टेन आएगा। और फिफ्टी टू पॉइंट फाइव में से थर्टी सेवन पॉइंट फाइव को घटाएंगे तो प्लस फिफ्टीन आएगा। ये हमारा यहाँ तक डी एक्स प्राप्त हो गया है। अब क्या है कि इस कैलकुलेशन को हम और सरल कर सकते हैं। और सरल करने के लिए हम क्या करेंगे, वन वर्गांतर में देखिए 25 और 30 के बीच 5 का अंतर है, 5 का अंतर तो 5 हम क्या ले लेते हैं, I is equal to five ले लेते हैं। I is equal to five, five का डिफरेंस है तो फाइव ले लिया हमने। अब फाइव से हम इसको डिवाइड कर देंगे, फाइव का भाग यानी पाँच का भाग दस में देंगे तो माइनस दस में देंगे तो माइनस दो, पाँच का भाग माइनस पाँच में देंगे तो एक, माइनस एक, पाँच जीरो का जीरो, पाँच का भाग प्लस पाँच में देंगे तो प्लस एक, पाँच का भाग दस में देंगे तो प्लस टू और पाँच का, पाँच का भाग पंद्रह में देंगे तो प्लस थ्री। ये हमारा डी एक्स आ गया। डी एक्स जिसको डी एक्स आई कहते हैं हम, यानी आई है ये। अब निकालना है हमने F D X I, F D X I यानी इसको और आवृत्ति को हम गुणा कर देंगे। ये वाला जो आई इक्वल टू फाइव जो ऊपर लिखा है डी एक्स बटे आई जो होता है, इसको और आवृत्ति को हम गुणा कर देंगे तो माइनस दो का गुणा माइनस दो का गुणा करेंगे सत्तर में तो माइनस एक सौ चालीस, माइनस एक का गुणा इक्यावन में करेंगे तो माइनस इक्यावन, जीरो का गुणा फोर्टी सेवन में करेंगे तो जीरो, वन का गुणा थर्टी वन में करेंगे तो थर्टी वन, टू का गुणा ट्वेंटी नाइन में करेंगे तो ट्वेंटी नाइन यानी उनतीस दूनी अट्ठावन हो गया, और तीन का गुणा बाईस में करेंगे तो बाईस तीन छियासठ हो गया, ये आ गया। अब क्या करेंगे, माइनस माइनस के एक तरफ और प्लस प्लस के एक तरफ, एक सौ चालीस माइनस के एक सौ चालीस और माइनस इक्यावन जोड़ देंगे तो ये आएगा माइनस एक सौ इक्यानवे, माइनस का एक सौ इक्यानवे और प्लस का इकतीस प्लस अट्ठावन प्लस छियासठ, इन तीनों को जोड़ देंगे प्लस प्लस के तो प्लस का आएगा एक सौ पचपन, प्लस का एक सौ पचपन माइनस के एक सौ इक्यानवे में से घटाएंगे तो माइनस का हमारा कितना बचा, minus thirty six. F D X dash हमारा माइनस एक माइनस छत्तीस आया है। अब हमने इसको निकालना है एफ डी एक्स का स्क्वायर, लास्ट है हमारा एफ डी एक्स का स्क्वायर। अब इसका स्क्वायर करेंगे तो यानी माइनस टू और माइनस वन फोर्टी को हम गुणा कर देंगे तो ये हो गया minus two into one forty, तो ये दोनों, इन दोनों का गुणा करेंगे तो दो सौ अस्सी आ गया, माइनस माइनस प्लस हो गया, माइनस एक और माइनस इक्यावन का गुणा करें तो माइनस माइनस एक और माइनस इक्यावन का गुणा करके प्लस इक्यावन, जीरो का जीरो, जीरो का गुणा जीरो में करेंगे जीरो, एक का गुणा इकतीस में करेंगे इकतीस ही कम इकतीस हो गया, दो का गुणा अट्ठावन में करेंगे तो एक सौ सोलह, तीन का गुणा छियासठ में करेंगे तो एक सौ अट्ठानवे, ये आ गया। अब इस, इस टोटल इसका योग कर देंगे इन सब का, इन सब का जोड़ करके इसको लिखेंगे F sigma F D X square, तो इनको जोड़ करके जो आया हमारा छः सौ छिहत्तर आया है, छः सौ छिहत्तर हमारा जोड़ के आया है। अब हमारा ये कैलकुलेशन आ गया है, हमें तीन चीज़ें प्राप्त करनी, एन is equal to दो सौ पचास आ गया था, sigma F D X dash हमारा माइनस छत्तीस आ गया है और sigma F D X square हमारा छः सौ छिहत्तर आ गया है। अब हम परिमाप विचलन का इसमें सूत्र लगाएंगे। परिमाप विचलन का जो ये है इसका सूत्र, तो इसका चिन्ह है ये under root sigma F D X square बटे N minus sigma F D X, ये पुनः देखिए, पुनः ये under root, under root sigma F D X square upon N minus sigma F D X dash upon N का होल स्क्वायर, इसका होल स्क्वायर है और गुणा आई, आई हमने जो ये पाँच लिया है, ये फाइव, इसका इसमें लास्ट में गुणा कर देंगे।
पुनः इसमें हमने Standard Deviation यानी परिमाप विचलन बराबर अंडर रूट छः सौ छिहत्तर बट्टे दो सौ पचास माइनस माइनस छत्तीस बटे दो सौ पचास का होल स्क्वायर गुणा पाँच। अब देखिए दो सौ पचास का भाग छः सौ छिहत्तर में देना है तो छः सौ छिहत्तर में दो सौ पचास का भाग देंगे तो सीधा ही कैलकुलेट हम करके हमारा, देखिए दो सौ पचास का भाग छः सौ छिहत्तर में देना है तो हमने दिया दो बार गया, ये देखो दो सौ पचास का भाग दो बार गया पाँच सौ हुआ, हमने फिर घटाया इसमें से छः का छः आ गया, सात का सात आ गया, छः में से पाँच गया एक आ गया, ये हुआ एक सौ छिहत्तर। दो सौ पचास का भाग एक सौ छिहत्तर में नहीं जाता, दशमलव लगाया जीरो बढ़ाया। अब दो सौ पचास का भाग सत्रह सौ साठ में देंगे तो सात बार गया सत्रह सौ पचास, दो का भाग दो सौ पचास का भाग ये गया सात बार सत्रह सौ पचास हुआ, फिर इसको घटाया छः में से पाँच गया एक और जीरो में से जीरो, तो ये आया दस। अब हमने जीरो बढ़ाया लेकिन भाग नहीं जा पा रहा है, फिर हम क्या करेंगे जीरो बढ़ाएंगे। जीरो बढ़ाने के बाद यहाँ जीरो लगाया, अब भाग देंगे दो सौ पचास का पुनः, तो दो सौ पचास का भाग चार बार में एक हज़ार आया, तो कट करके जीरो। तो हमारा क्या बचा, जब हमने उस दो सौ पचास का भाग दिया तो दो दशमलव सात जीरो चार, देखिए दो दशमलव दो दशमलव सात जीरो चार ये आ गया। अब दो सौ पचास का भाग छत्तीस में देंगे, माइनस छत्तीस में दो सौ पचास का भाग माइनस छत्तीस में देना है, फिर उसका स्क्वायर करना है। तो दो सौ पचास का भाग यदि हम इस छत्तीस वाले में दे रहे हैं तो आपका ये देखिए दो सौ पचास का भाग छत्तीस में देना था, केवल जीरो को मत देखिए छत्तीस में, तो नहीं ज़्यादा भाग तो दशमलव लगाने के बाद हमने जीरो बढ़ाया है, ये जीरो दो सौ पचास का भाग, अब ये छत्तीस की नहीं जा रहा था, दशमलव लगाया जीरो बढ़ा दिया, अब हो गया दो सौ पचास का भाग एक बार गया दो सौ पचास आ गया, इसमें से इसको घटाया तो ये एक सौ दस बचा, एक सौ दस बचा है, फिर हमने जीरो बढ़ाया, फिर एक हज़ार हुआ, दो सौ पचास का भाग चार बार चार बार दिया तो एक हज़ार हो गया, इस ग्यारह सौ में से एक हज़ार को घटाया तो एक सौ बचा, एक सौ, फिर जीरो बढ़ाया, फिर चार बार भाग गया, चार बार तो ढाई सौ का भाग एक हज़ार एक हज़ार में चार बार गया तो ये आ गया हमारा दशमलव एक चार चार, दशमलव एक चार चार यानी दशमलव वन फोर फोर, ये हमारा। अब ये हमारा सवाल कैलकुलेशन आ गया जीरो दशमलव वन फोर फोर, और इसका हमने करना है स्क्वायर, होल स्क्वायर, ठीक है, इसका होल स्क्वायर करना है। तो ये एक्चुअली माइनस था, ये यहाँ माइनस है, माइनस क्योंकि माइनस, तो ये माइनस का है तो दो बार गुणा करेंगे तो ये प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस होगा, यहाँ माइनस लगेगा चिन्ह, यहाँ आगे माइनस रहेगा, तो माइनस माइनस यानी minus point one four four into minus one four four, इन दोनों का गुणा कर देंगे तो इसका गुणा करके ये आ रहा है, ये देखिए वन फोर फोर इंटू गुणा वन फोर फोर, ये पॉइंट लगा हुआ है। तो गुणा किया तो गुणा करके ये आया कैलकुलेट। चार का गुणा करेंगे तो चार चौको सोलह का छः, चार चौको सोलह एक सत्रह और चार एकम चार एक पाँच, ये हमारा पहला चार का। दूसरे वाले चार का देखिए, चार चौको सोलह का छः, चार चौको सोलह एक सत्रह और चार एकम चार एक पाँच, ये आया। और एक का गुणा करेंगे इस चार में, चार एकम चार, चार एकम फिर चार और चार एक एकम एक, तो ये आ गया। इसको जोड़ेंगे छः, ये आ गया, सात छः तेरह का तीन हासिल एक, पाँच एक छः, छः चार दस, सात सत्रह का सात हासिल एक, पाँच एक छः, छः चार दस का जीरो हासिल एक, एक एक दो। अब ये देखिए जीरो पॉइंट जीरो क्यों लगाया, देखिए दशमलव के चार छः स्थान तक एक दो तीन चार पाँच छः, छः स्थान तक दशमलव का दशमलव लगे छः स्थान बाद, तो देखिए one two three four five और सिक्स, जीरो के बाद यानी सिक्स, फिर तब हमने ये किया तो ये आ गया जीरो दशमलव zero two zero seven three six.
One.
अब हमने वहाँ तक अपना निकाल दिया। फिर देखिए ये हमारा आ गया था, ये कैलकुलेट इंटू फाइव कर दिया था। अब देखिए फिर two point seven zero four में से हम घटा देंगे zero point two zero point zero two zero seven, इसको घटा दिया और गुणा इसमें लास्ट में गुणा पाँच, फिर ये आया इधर, तो इसमें से इसको घटाएंगे तो घट घटा करके आया two under root two point six eight three into five, ये हमारा यहाँ तक आ गया है। देखिए ये under root under root two point six two point six eight three into five. अब हमने टू पॉइंट सिक्स दो दशमलव छः आठ तीन का वर्गमूल निकालना है। देखिए इस संख्या का वर्गमूल निकालना है तो कैसे निकाल कैसे निकालेंगे, ये है ये है two point six eight three zero, ये वर्गमूल निकालना है इस संख्या का। तो हम क्या करेंगे, दशमलव के बाद दो दो का जोड़ा बनाएंगे इधर पीछे को, दो दो का जोड़ा हो गया। अब ये दो में, इस दो में एक का भाग जाता है टू वन वन जा वन, देखिए भाग दिया एक एकम एक, इसको इसको घटाया, दो में से एक गया तो एक आया, और इन दोनों को एक साथ हम उतारेंगे, सिक्सटी एट को नीचे उतार दिया। अब देखिए वन प्लस वन टू हो गया। अब टू का भाग सिक्सटीन में है, तो हम इस छब्बीस का पूरा छब्बीस का भाग दिया, ये सिक्स बार गया, सिक्स सिक्स जा छः का छत्तीस का छः और छः दूनी बारह तीन पंद्रह, तो ये हो गया एक सौ अड़सठ में से हमने एक सौ छप्पन को घटाया तो हमारे पास क्या बचा, बारह बचा, नीचे बारह बचा। ये तीस एक साथ हमने फिर नीचे उतारा, ये तीस उतार दिया, ये हो गया बारह सौ तीस, बारह सौ तीस। फिर हमारा क्या हुआ, छः और छः बारह का दो, देखो छः और छः जोड़ रहा है, देखो छः छः बारह का दो लिख दिया, हासिल एक और दो में एक जोड़ के तीन हो गया, तो ये बत्तीस आ गया। अब फिर एक संख्या का भाग देना है, ये तीन कहाँ से आया, इस हम इस तीन का भाग दे रहे हैं, ये तीन का फिर इसमें भाग दे रहे हैं, थ्री तीन बार गया, देखो तीन बार, तीन तीन फिर नौ लिख दिया, थ्री थ्री जा नाइन और तीन दूनी छः और तीन तिया नौ, ये आ गया हमारा, ठीक है। देखिए तीन तिया नौ, तीन दूनी छः और तीन तिया नौ, ये आ गया नौ सौ उनसत्तर। बारह सौ तीस में से नौ सौ उनसत्तर को घटाए तो हमारे पास बचा दो सौ इकसठ, दो सौ इकसठ बचा। उसके बाद हमने दशमलव लगा के जीरो जीरो फिर आगे हम कर सकते हैं जीरो जीरो, तो ये हमारा दो, ये जीरो जीरो यहाँ उतार दिए। अब हमारा, हमारे पास बचा ये, ये बच, ये, ये फिगर बचा है। अब इस फिगर में हम फिर भाग देंगे, फिर हमने भाग दिया। <clears throat> यहाँ देखिए तीन और तीन को जोड़ करके छः लिख दिया, थ्री प्लस थ्री सिक्स, और ये टू यहाँ है और ये थ्री यहाँ है। अब भाग दिया, तीन सौ छब्बीस से भाग दे रहे हैं तो सात बार जा रहा है इस संख्या में, तो ये सात लिख दिया यहाँ और यहाँ भी सात लिख दिया। अब देखिए सात सत्ता उनचास का नौ, सात छक्के बयालीस और बयालीस सौ चार छियालीस और सात दूनी चौदह और चार अठारह और सात तिया इक्कीस और एक बाईस। तो ये आ गया हमारा भाग देने के बाद। इसमें से फिर इसको घटाएंगे, दस में से नौ गया एक, यहाँ पर रहा नौ, नौ में से छः गया तीन, यहाँ पर दस, दस में से आठ गया दो, और यहाँ पे रहा, यहाँ पर हमारे पास पाँच रहा, पाँच में से दो गया तीन। तो ये हमारी फिगर पर फिर हमें फिगर प्राप्त हो गया बत्तीस इकतीस, यानी तीन हज़ार दो सौ इकतीस हमें प्राप्त हुआ। फिर हमने जीरो जीरो फिर बढ़ाया, जीरो जीरो फिर बढ़ाया और ये जीरो जीरो फिर हमने यहाँ उतार दिया, यहाँ, यहाँ उतार दिया। अब देखिए फिर पार्ट, फिर इस संख्या में भाग देंगे तो इसको फिर करेंगे सात और सात चौदह का चार लिख दिया, हासिल एक, तीन, ये देखिए सात, देखिए सात और सात, ये सात और ये सात को जोड़कर चौदह हो गया, हासिल एक हो गया, छः एक सात हो गया, और ये दो का दो और तीन का तीन। अब ये हमारे फिगर आ गया तीन हज़ार दो सौ चौहत्तर। तीन हज़ार दो सौ चौहत्तर का भाग नहीं रहे तो ये नौ तब लिख रहे हैं हम बाद में, ये नौ ये हो गया, फिर नौ, नौ लिखा हमने और नौ का भाग फिर देखिए नौ बार गया भाग तो नौ फिर लिखा, यहाँ भी लिखा नौ, नाइन यहाँ भी है और यहाँ भी है। तो फिर देखिए नौ नमा इक्यासी का एक हासिल आठ, नौ चक्कू छत्तीस और चार चवालीस, मतलब नौ चक्कू छत्तीस और आठ चवालीस, और नौ सत्तर तिरसठ, नौ सत्तर तिरसठ हुआ, और तिरसठ में बात तिरसठ, देखिए नौ नमा इक्यासी का एक, नौ नमा इक्यासी हो गया, नौ नमा इक्यासी का एक हो गया, नौ चक्कू छत्तीस और आठ चवालीस, नौ का नौ सत्तर तिरसठ और चार सड़सठ, और नौ दूनी अठारह, अठारह और छः चौबीस, और नौ तिया सत्ताईस और दो उनतीस। तो ये आ गया हमारा फिगर। इसमें से अब बत्तीस ये घटाएंगे, कितना है ये, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, बत्तीस लाख इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, तीन लाख तेईस हज़ार एक सौ में से हम दो लाख चौरानवे हज़ार सात सौ इकतालीस को घटाएंगे तो हमारे पास शेष ये बचा, शेष फिगर दस में से देखिए दस में से एक गया तो नौ, और यहाँ पे बचा हमारे पास नौ, नौ में से चार गया तो पाँच, यहाँ पे रहा दस, दस में सात गया तो तीन, और यहाँ पे रहा दो, दो बारह, बारह में से चार गया तो आठ, और यहाँ पे रहा हमारे पास ग्यारह ग्यारह में से नौ किया तो दो। तो ये फिगर आ गया, हमें दशमलव के दो स्थान तक वैसे मान चाहिए थे तो दो स्थान तक हमने मान निकाल दिए हमारे दशमलव के बाद हमारे पास चार स्थान तक मान निकल गया है। अब देख कैलकुलेशन जो हमारा नीचे आया है, हमारा प्रमाप विचलन जो निकल करके आया है, वो आया है one point six three seven nine, यानी ये प्रमाप विचलन निकल के आया है वन पॉइंट सिक्स थ्री। अब देखिए यहाँ हमने एट लिख दिया है, थ्री नाइन था ना यहाँ, थ्री सेवन था यहाँ, यानी one point six three seven nine था, तो हमने सेवन को हटा दिया और वो सेवन में एक जोड़ के एट कर दिया, तो ये हम एट कर सकते हैं वहाँ पे। अब देखिए गुणा पाँच, अब ये पाँच का गुणा इसमें करेंगे तो पाँच का गुणा करने के बाद हमारा यह है eight point one nine zero, या या आया एट पॉइंट वन नाइन, ये हमारा आंसर है। और ये इजी मेथड्स के अगर प्रयास करेंगे तो आराम से सॉल्व हो सकता है।